नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे आचार्य जागेंद्र मिश्रा चैनल पर। 25 जुलाई, सोम प्रदोष, बना दिव्य संयोग, सावन दूसरा सोमवार, शिवलिंग पर चढ़ाएँ यह एक चीज़। 24 घंटे में देखे चमत्कार, गरीबी भूल जाएगी आपके घर का रास्ता। दोस्तों, सावन का महीना भगवान शिव को समर्पित होता है और इस माह का हर दिन मंग यानी कि भगवान भोलेनाथ के पूजन के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। लेकिन सावन मास के सोमवार का विशेष महत्व होता है। मान्यताओं के अनुसार सावन के सोमवार में भगवान शिव की पूजा करने से जीवन की सभी मनोकामनाएँ पूर्ण होती है। सावन सोमवार के दिन भोलेनाथ की कृपा प्राप्त करने के लिए व्रत भी रखा जाता है। मान्यताओं के अनुसार सावन माह के सोमवार के व्रत करने से जीवन में आने वाली सभी दिक्कतें भोलेनाथ की कृपा से दूर हो जाते हैं। भोलेनाथ अपने भक्तों को सुख समृद्धि प्रदान करते हैं और मनचाहा वरदान देते हैं। कुमारी कन्याएँ सावन सोमवार का अगर व्रत करती हैं तो उन्हें मनचाहा बर, वर की प्राप्ति और पति की प्राप्ति होती है। साथ ही जो वैवाहिक जीवन में बंधे हैं, अगर वो भगवान श्री यानी कि भोलेनाथ की पूजा आराधना करते हैं माता पार्वती की, तो उनका वैवाहिक जीवन काफ़ी सुखमय रहता है। दोस्तों, श्रावण माह में शिवलिंग की पूजा करना, शिवलिंग का कुछ न कुछ अर्पित करना विशेष महत्व माना गया है। आज के दिन सोमवार के दिन शिवलिंग पर जरूर चढ़ाएँ यह एक चीज़, आपकी 24 घंटे के अंदर ही मनोकामना होगी पूरी। दोस्तों, अगर लंबे समय से आपका विवाह नहीं हो पा रहा, आपको लगता है जैसे विवाह में अड़चने आ रही है या फिर विवाह पक्का तो होता है लेकिन शादी तक नहीं बात बन पाती, तो आप भोलेनाथ को ज़रूर थोड़ा सा आप यानी कि भांग चढ़ाइए, उनकी मनपसंद चीज़, और थोड़े से समी के पत्र चढ़ाइए। समी पत्र और भांग चढ़ाने से आपके जल्द वैवाहिक जीवन में सुखमय जीवन बनेगा, विवाह के योग बनेंगे और जल्द विवाह तय होगा, शादी के विवाह के बंधन में बंधेंगे। दोस्तों, अगर आपके जीवन में किसी प्रकार के कोई कष्ट है या फिर आपको कोई रोग है या फिर आपके जीवन में कोई अच्छा सा लाभ नहीं हो पा रहा, जीवन सुखमय नहीं है, तो सोमवार के दिन शिवलिंग पर जरूर आप थोड़ा सा कच्चा दूध जरूर आप चढ़ाएं शिवलिंग पर। ऐसा करते हैं तो जीवन सुखमय बन जाएगा, हर कष्ट हर विपदा दूर हो जाएगी। भगवान भोलेनाथ के सोमवार के दिन शिवलिंग पर अगर आप धतूरा का फल चढ़ाते हैं या फिर आप धतूरा के पुष्प चढ़ाते हैं या मदार के पुष्प जिसे आग का पुष्प कहा जाता चढ़ाते हैं, तो महादेव अतिशीघ्र प्रसन्न होते हैं। क्योंकि दोस्तों, सोमवार का दिन बहुत ही प्रिय होता है महादेव के लिए और इस दिन पूजा पाठ के लिए विशेष महत्व होता है, खासकर शिवलिंग की पूजा करें। शिवलिंग पर आप सोमवार के दिन अगर आप थोड़ा सा बेलपत्र यानी कि थोड़ा बेलपत्र जितनी मर्जी हो, एक से लेकर आप 108 तक बेलपत्र जरूर चढ़ाएं, सभी मनोकामनाएं पूरी होगी। नौकरी, बिजनेस, व्यापार सब तरह की तरक्की पूर्ण होगी। दोस्तों, एक खास उपाय जरूर करें। अगर आपका व्यापार अच्छे से नहीं चल रहा, नौकरी में पदोन्नत नहीं हो रही, तो बेलपत्र आप 108 चढ़ाएं यानी कि सोमवार के दिन शिवलिंग पर, और उसमें से जो 108 यानी कि अंत वाला बेलपत्र है, उसे चढ़ाने के बाद महादेव को चढ़ाने के बाद, शिवलिंग पर चढ़ाने के बाद फिर कुछ देर बाद अपनी अपनी मनोकामना बोलें। नौकरी की, बिजनेस व्यापार की मनोकामना, धन की मनोकामना, वैवाहिक जीवन, संतान की मनोकामना बोलें। फिर उसके बाद उस बेलपत्र को आप अपने व्यापार के धन के स्थान पर रख दें, तिजोरी के स्थान पर रख दें या फिर अपने पर्स में रख लें। अगर धन के स्थान पर रखते हैं तो धन कभी खाली नहीं होगा, धन भरा रहेगा और 24 घंटे में ही इसका असर देखने को मिलेगा। व्यापार में रखेंगे तो तेज़ी से व्यापार चलेगा, पर्स में रख कर जाएंगे नौकरी के लिए तो इंटरव्यू में पास होते नजर आएंगे। दोस्तों बता दें कि सफ़ेद पुष्प शिवलिंग पर चढ़ाने से विशेष कृपा प्राप्त होती है। भगवान को सोमवार के दिन शिवलिंग पर अगर आप कच्चा दूध, चावल और मिश्री चढ़ा दें और एक लोटा जल में आप थोड़ा सा कच्चा दूध, चावल, मिश्री डाल के चढ़ा दें और फिर बाद में बेलपत्र आप चढ़ा दें तो सोने पे सुहागा। 24 घंटे में ही आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होगी। महादेव की कृपा से हर मन्नत पूरी होगी। सोमवार, श्रावण सोमवार के दिन शिवलिंग पर आप थोड़ा सा शहद चढ़ाएं तो विशेष लाभ होता है। लौंग इलायची चढ़ाएं तो मनोकामनाएं अतिशीघ्र पूरी होती है। इस तरह से आप पूजन जरूर करें सोमवार के दिन, भोलेनाथ जरूर प्रसन्न होंगे आपके ऊपर। तो दोस्तों कमेंट में लिखें हर हर महादेव। वीडियो को लाइक करें, पसंद आया है वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। हर हर महादेव।